Hey everyone, very very good morning, welcome back to the new vlog. Guys कैसे हैं सब? कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। मैं भी थोड़ी बहुत ठीक हूँ। और बस देखिए सुबह का जो टाइम है वो हो रहा है। आज मौसम बहुत अच्छा है, धूप है ही नहीं, बिल्कुल बादल बादल सा हो रहा है। और थोड़ा कल ना बारिश भी हुई है, मैंने आप सभी को दिखाया था। मौसम इधर मथुरा में बहुत ही अच्छा है, काफ़ी दिनों से ऐसी कभी बादल हो रहे हैं, कभी बारिश हो जा रही है, धूप नहीं कड़ी निकल रही है, तो जिसकी वजह से बड़ा अच्छा लग रहा है। और मैं भी थोड़ी देर पहले ही बस नहाई थी, तो बाल बाल बाहर कंघी करके आ गई हूँ रूम में। हस्बैंड अभी सो रहे हैं। ये वीडियो छुट्टी वाले दिन का है, इसीलिए हस्बैंड अभी तक सो रहे हैं, वरना तो उठ जाते हैं वो साढ़े सात बजे तक ही उठ जाते हैं। और आज इनको सोने देते हैं, छुट्टी है तो छुट्टी वाले दिन ही इनको आराम करने को मिलता है, वरना तो भागा दौड़ी ये वो काम इतना रहता है, कहाँ आराम कर पाते हैं। और बस यहाँ पर जो थोड़ा बहुत बेडशीट वगैरह थी ना रात में ओढ़ने के लिए मैं निकाल लेती हूँ। अभी तो उन्होंने ब्लैंकेट ले रखा है, लेकिन रात में बहुत गर्मी सी लगती है तो ब्लैंकेट वगैरह कुछ नहीं ओढ़ते हैं। वही छोट बेडशीट है हल्की हल्की सी, वो ही यूज़ करते हैं। उन्हें तो फोल्ड करके मैंने रख दिया है। और कल ना मैंने मशीन लगाई थी और मैंने सोचा था कि ड्राई व्राई करके रख दूँगी चेयर में कपड़े, सुबह सुबह फैला दूँगी, लेकिन हम लोग फिर बाहर चले गए और लाइट बीच में एक्चुअली आई नहीं, वरना तो ड्राई करके चले जाते, लेकिन हमें जाने के लिए लेट हो रहा था, लाइट आई नहीं रही थी तो ड्राई भी नहीं हो पा रहे थे कपड़े, तो इसीलिए फिर कल ये कपड़े सारे मशीन में ही रह गए। मुझे बड़ी टेंशन हो रही थी कि कहीं ऐसा ना हो स्मेल आ जाए कपड़ों में, क्योंकि ड्राई किए हुए रहते हैं तो उनमें स्मेल नहीं आती है, लेकिन ऐसे वाले पड़े रहते हैं तो उनमें स्मेल आ जाती है। लेकिन फिर बाद में जब सुबह सुबह ड्राई किया ना तो स्मेल नहीं आ रही थी। और अब इन सारे कपड़ों को फटाफट से ड्राई करके डालूँगी। धूप भी सुबह तो नहीं थी, लेकिन अभी थोड़ी थोड़ी जो है वो धूप निकल आई है, तो सूख जाएंगे आराम से कपड़े। ये देखिए आप लोग। और उससे पहले यहाँ की रेलिंग वगैरह, क्योंकि तीन चार दिन से कपड़े जो हैं वो मैंने धुले नहीं या मैंने फैलाए नहीं, तो धूल हो जाती है रेलिंग में बहुत ज़्यादा। तो पहले मैंने रेलिंग अच्छे से कपड़े साफ़ कर दिए। अब फटाफट से सारे कपड़े जो हैं वो डाल देते हैं। धूप अगर अच्छी खासी रही तो ये तो दो घंटे में ही सारे सूख जाएंगे, और अगर धूप नहीं रही तो पता चला पूरा शाम तक ये पड़े रहे तब भी ना सूखे। और इस टाइम तो मम्मी भी आई हुई यहाँ पर, वो कहती हैं कि कपड़े डेली डेली के धुल के डाल दिया करो तो कपड़े इतने इकट्ठे होंगे नहीं, इकट्ठा इतने सारे धोने भी पड़ते हैं, फिर फैलाने की भी जगह नहीं है यहाँ पर, मतलब कपड़े डाल के सुखाने की जगह भी नहीं है, और फिर फोल्ड करो, बड़ा काम बढ़ जाता है। मम्मी को लगता है कि एक एक रोज़ धुलती जाओ तो इतने इकट्ठे नहीं होंगे, लेकिन मुझे ये आसान पड़ता है कि अगर डेली डेली देखिए धुलने लगे तो एक तो मेरा डेली का टाइम भी जाएगा, कम से कम पंद्रह बीस मिनट मुझे चाहिए कपड़े धुलने के लिए, वो मेरे डेली लगेंगे।
और उसी टाइम पे ये होता है कि भाई बच्चों का स्कूल का टाइम है, हस्बैंड को ऑफिस जाना है, तो सुबह सुबह जल्दी भी रहती है। अब कपड़े धुलने लग गए तो सब कुछ मतलब सारा टाइम जो है ना मेरा वो सब कपड़े धोने में ही लग जाएगा। तो इसीलिए मैं सोचती हूँ जब मशीन है, फिर अगर ऐसे करने लगे डेली के डेली धुलते रहना तो फिर मशीन भी पड़ी रहेगी, उसका कोई यूज़ ही नहीं होगा। तो इससे अच्छा है हम ना तीन चार दिन के एक साथ डाल दिए, एक ही दिन में धुल जाते हैं, वरना वो रोज़ रोज़ का काम रहेगा कि अरे कपड़े भी अभी पड़े हैं। तो मेरे को तो ये आसान लगता है, लेकिन मम्मी कहती है रोज़ रोज़ के धुल डालो वो ज़्यादा आसान है। तो सबका अपना अपना देखिए पॉइंट ऑफ व्यू होता है, अपने हिसाब से सब लोग अपने काम करते हैं। किसी को कोई चीज़ पसंद होती है, किसी को कोई चीज़ पसंद होती है। बाहर कपड़े डालने के बाद अंदर आ गई हूँ। ये हैं कुछ कपड़े जो मैंने अभी हटाए हैं, ये मम्मी के हैं ज़्यादातर इसमें कपड़े, वो फोल्ड वो नहीं मशीन में डालती अपने कपड़े, वो कहती है मैं खुद से ही धो लूँगी। तो मम्मी के कपड़े सारे सूख गए थे तो वो मैंने फोल्ड करके रख दिए हैं। रूम भी साफ़ कर दिया है, बेडशीट वगैरह बिखरी थी उस वाले भी रूम की। कुल मिला के अभी चल रहा है मेरा साफ़ सफाई वाला काम। नहाने धोने के बाद देखिए उल्टा काम मैं कर रही हूँ। और यहाँ मशीन से सारे कपड़े निकाले तो थोड़ा गीला हो गया था, मशीन का पानी इधर ही आता है, तो यहाँ पर कर दे रही हूँ वाइपर, क्योंकि सुबह झाड़ू पोछा जो है वो सुबह साढ़े आठ बजे ही मेट कर गई है और बालकनी भी धुल के जा चुकी थी। उसके बाद मैंने पानी बिखेरा तो मैं ही साफ़ कर दूँ। और एक गलती करी मैंने मैंने ना प्लांट्स में सुबह पानी नहीं डाला, मैं एकदम भूल ही गई हूँ और मैंने वाइपर कर दिया। उसके बाद मुझे याद आ रहा है अरे यार प्लांट्स में डाला पानी, अब ऊपर से फिर से इनसे पानी नीचे गिरेगा, फिर बह जाएगा। और फिर क्या होता है ना, अभी पैर पैर से पूरे निशान जो है वो बन जाते हैं। जैसे बच्चे हैं, पानी इधर से निकला फिर अंदर बाहर अंदर बाहर करते हैं ना तो निशान बन जाते हैं। अब ये है कि मुझे दोबारा से वाइपर करना पड़ेगा, बट कोई बात नहीं, कर लेंगे। कल हम लोग बाहर चले गए थे शाम को, जिसकी वजह से आरओ वाला पानी भी नहीं ले पाए थे। तो सुबह सुबह हस्बैंड लेकर के आए हैं, बगल में एक दुकान है वहाँ पे भी मिल जाता है। तो मैं लेकर के आ रही थी बॉटल अंदर, वैसे ही आयना बोलने लगी नहीं मैं ले चलूँगी, तो मैंने उसे दे दिया। वो धक्का दे दे के पूरा किचन में रख गई है। और अब किचन में आए हैं। किचन मैंने नहाने से पहले ही साफ़ कर दी थी और बस बाहर धूप भी बहुत अच्छी निकल आई है और हस्बैंड तो अभी उठ ही नहीं रहे हैं। तो भाई भी चला गया था दूध लेने के लिए, मैंने उसे बोल दिया था कि अब तुम उठ गए हो तो जाके लेके आ जाओ। वैसे भी ज़्यादा दूर जाना नहीं होता है, बगल में ही है, लेकिन मैंने बोलता स्कूटी से चले जाओ, बट वो क्या अरे बगल में जाना है तो स्कूटी से क्या पैदल ही चले जाते हैं। तो वो लेके आ गया है दूध और हस्बैंड भी उसके बाद उठ गए हैं तो वो है बाथरूम में। तब तक मैंने सोचा चलो ये जो ब्लैंकेट पड़ा हुआ है वही बिखरा हुआ गंदा लग रहा था कमरे में, तो वो भी मैंने रूम भी साफ़ कर दिया। अभी वाला रूम भी एकदम साफ़ हो गया है। और बस अब चलेंगे किचन में, मिल्क बॉईल करेंगे, चाय बनाएंगे। अंजलि भी आ गई है ब्रश करके, अभी वो नहाई नहीं है, नहाएगी बाद में। मैं तो नहा चुकी हूँ, मम्मी नहा चुकी हैं। और अभी मैं बनाऊंगी गर्मा गर्म सुबह की चाय। टाइम बता दूँ, सुबह के बज गए हैं साढ़े दस, ये सब करते करते। तो आज हमारी चाय बन रही है साढ़े दस बजे, वैसे तो नॉर्मली यही टाइम है।
आयना भी देखिए नहा करके आ गई है तो मुझसे बोल रही थी, मेरे बाल सही कर दो मम्मा। तो मैं यहाँ पर उसकी कंघी कर रही हूँ और ये वाली फ्रॉक उसको पहनने का मन नहीं था, मैंने ज़बरदस्ती पहना है तो मुँह भी बना रखा है उसने। और मम्मी भी नहा करके आ गई हैं तो वो कर रही हैं पूजा। मम्मी के साथ आयना भी यहाँ पे पूजा कर रही है और मम्मी के पूजा करने के बाद मम्मी गई हैं बाहर सूर्य भगवान को जल चढ़ाने तो यहाँ पर मैंने भी पूजा कर ली है। और बाती ना मैं थोड़ा सा नीचे से ऐसे गोल वाली जो होती है वो नीचे से ऐसे फैला करके रखो ना तो अच्छे से रखी रहती है, लेकिन ये ऊपर तरफ़ थी तो बार बार मुझसे बुझ सी रही थी, लेकिन बुझी नहीं है, आरती कर ली है मैंने। और चाय जब तक अंजलि ने बना ली है तो चाय छान दी है और हम सबने पी भी ली है चाय। यहाँ पर भाई रेडी हो रहा है, उसे जाना है मम्मी को लेके डॉक्टर के पास। तो बस अभी वो भी नहा धो करके आया है, बाल वो भी अपने सही कर रहा है। और ये देखिए ये कितने चक्कर लगा रहा है। पहले कह रहा था मैं ये ले लूँ, पता नहीं कोई चीज़ थी, शायद वॉलेट था, वो कह रहा था लूँ कि ना लूँ, लूँ कि ना लूँ, इसीलिए इसने चार चक्कर लगाए हैं। बाद में फिर मैंने कहा चलो ये वीडियो में ज़रूर मैं शेयर करूँगी। तो बस देखिए मम्मी भी तैयार हैं, भाई भी तैयार है। अब ये लोग जा रहे हैं डॉक्टर के यहाँ दिखाने के लिए, थोड़ा प्रॉब्लम थी मम्मी को काफ़ी दिन से एक्चुअली, लेकिन वही है कि भाई आता है तो दिखा देता है, टाइम इनको नहीं मिल पाता है इसीलिए। और ये लोग जा रहे हैं। अंजलि को भी अभी मुझे भेजना है बाहर किस कुछ काम से, कुछ सामान लाना है तो वो चली जाएगी स्कूटी से। भाई और मम्मी जो है वो कार से चले जा रहे हैं। वैसे हॉस्पिटल पास में है, दूर नहीं है, लेकिन कार से चले जा रहे हैं क्योंकि धूप जो है वो बहुत तेज़ होने लगी है। सुबह लग रहा था पता नहीं निकलेगी कि नहीं, लेकिन फिर वही ग्यारह बजते बजते बहुत तेज़ धूप निकल आई थी। और सब्ज़ी भी मैंने ली है, सब्ज़ी लेनी थी मुझे, सारी सब्ज़ियाँ जो है वो ख़त्म थी। पपीता भी रखा हुआ है तो यहाँ पर मैं पपीता कट कर दे रही हूँ सब लोगों के लिए। अंजलि खा लेगी, मैं खा लूँगी और अनैशी खा लेंगी। जब मम्मी आएंगी तो उन, उनके लिए भी मैंने आधा जो है वो छोड़ दिया है, आधा भी नहीं कट कर रही हूँ, आधा कट करूँगी, आधा बाद में जब मम्मी आएंगी तब कट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए पपीते कट हो गए हैं। अंजलि भी बैठी हुई है, चाय वाय हम लोग ने बहुत पहले ही पी ली थी तो अभी मैंने पपीता खा लिया और अंजलि को भी दे दिया है। और ये देखिए उसी बीच में फिर मम्मी और भाई दोनों आ ही गए हैं। अंजलि अब जा रही है दुकान, बगल में ही है, दूर नहीं है।
अंजलि को मैंने भेजा है दही लाने के लिए और धनिया पाउडर लाने के लिए। ख़त्म था, मम्मी बना रही है कढ़ी तो इसीलिए। और मम्मी से बोला है हस्बैंड ने कढ़ी बनाने के लिए, क्योंकि आज उनको मन है, कह रहे थे कि मम्मी से बनवाओ आज कढ़ी, उनके हाथ की खाएंगे।
मम्मी आ गई थी, फिर उसके बाद ये लग गई हैं कढ़ी बनाने के लिए। वैसे मैं बनाने वाली थी।
दही और धनिया पाउडर इससे मंगाया था, तो ये अभी गई थी नीचे लेने के लिए दुकान, और इससे बोली थी मैं कि करी पत्ता भी ले आना, लेकिन ये भूल ही गई, तो मैं फिर दोबारा लेकर के आई हूँ।
इन्होंने कह दिया था कि आज मम्मी के हाथ की खाएंगे, इसीलिए मम्मी बना रही हैं। वैसे उनकी तबीयत सही नहीं थी, लेकिन फिर भी कह रही थी चलो मैं बना देती हूँ। और मैं चला चढ़ा रही थी चावल, क्योंकि कढ़ी जो है वो बन गई है, तो चावल भी साथ साथ में चढ़ा देते हैं, वरना देर हो जाएगी पकने में।
और थोड़ा सा मम्मी ने बोला, मैंने बंद कर दी थी एक्चुअली गैस, लेकिन मम्मी कहती नहीं, थोड़ा और पकने दो, तब और टेस्ट बढ़ जाएगा। जितनी कढ़ी पक जाती है, उतनी अच्छी लगती है। और मैं ना जीरा राइस जो है बना रही थी तो पहले मैंने थोड़ा सा रिफाइंड घी दोनों चीज़ साथ में डाली, उसके बाद जीरा डाल दिया और उसका जो चावल धुले हुए थे वो डाल दिया। तो जीरा राइस बहुत ही अच्छा लगता है इनको कढ़ी के साथ। तो देखिए कढ़ी भी तैयार है पकौड़ी वाली और जीरा राइस भी तैयार है। अब बनाऊँगी मैं रोटियाँ, लेकिन उससे पहले सब्ज़ी जो सुबह ली है ना वो सब रख देते हैं। बहुत सारी सब्ज़ी मैंने एक साथ ले ली थी, फ्रिज में सब्ज़ी थी भी नहीं, ख़त्म हो गई थी। और आलू तो मैंने इस बार एक साथ पाँच किलो ले लिए हैं, क्योंकि रोज़ दो दो किलो लो ना वो दो तीन दिन में ख़त्म ही हो जाते हैं। इसीलिए आज मैंने सोचा चलो पाँच किलो ले लेते हैं। करेले मम्मी ने कहते करेले ले लो, बड़े दिन से करेले नहीं बने हैं, तो करेले ले लिए हैं। और बाकी वही हरी सब्ज़ी है, बैंगन है और शिमला मिर्च ले ली थी। यही सब सब्जियां मैंने ली हैं। और उसके बाद सब्ज़ी फ्रिज में रखने के बाद फिर मैं बना रही हूँ रोटियाँ, क्योंकि ये सब करते करते वही एक बज गया था, तो खाना खाने का टाइम भी हो गया सबका। और अंजलि को बोल दिया है खाना लगाने के लिए। रोटियां बनाने के बाद मैं यहाँ पर कर ले रही हूँ गैस साफ। गैस बहुत ज़्यादा गंदी हो गई थी, किचन पूरे में कड़ी कड़ी और आटा रोटी बनाने का तो सब ऐसे ही फैल गया है। कढ़ी सबको अच्छी भी बहुत लगी, सब लोग यहाँ पे मिलके खाना खा रहे हैं, सब लोग बैठे हुए हैं। कढ़ी चावल रोटी सैलेड ये सब था खाने में। तो खाना खाने के बाद सबने किया है पूरी दोपहर रेस्ट। और उसके बाद ये है वीडियो शाम के पाँच बजे का। तो हलवा बनाई थी अंजलि और आने ऐसी तो टीवी में ही घुसी हुई हैं। यहाँ पे कुछ कपड़े रखे हैं, वो मुझे करने हैं फोल्ड। भाई बैठ के यहाँ पे फ़ोन यूज़ कर रहा है और अंजलि कर रही है सबको हलवा डिस्ट्रीब्यूट। और बस मैं भी इस ब्लॉग को यहीं पे ही एंड करूँगी। हलवा बहुत ही टेस्टी बना था। और ब्लॉग कैसा लगा है आप सबको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक कर देना।